हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC channel में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले ज़रूर याद दिलाना चाहूँगा, आज के दिन भी बहुत सारे वीडियोस यहाँ पे आ चुके हैं। सारे वीडियो के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेंगे, ज़रूर उनको अच्छी तरीके से स्टडी कर लेना। फर्स्ट टाइम विजिट किया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना and free stock market classes इस चैनल को भी फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड यहाँ पे यूजुअली हम लोग बात करने वाले चार स्टॉक्स के बारे में। यस, कल के दिन के लिए ये चार स्टॉक्स ज़रूर अगर आप चाहो तो अपने रडार के ऊपर यहाँ पे रख सकते हो, क्योंकि कुछ ना कुछ हम लोगों को यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलने वाली है। तो सबसे पहला शुरुआत हम लोग यहाँ पे करेंगे कल के दिन के हिसाब से। तो LTTS, yes, L&T technology services, ये कंपनी आप लोगों के रडार के ऊपर यहाँ पे रहनी चाहिए, क्योंकि कल के दिन के हिसाब से इस कंपनी के यहाँ पे Q1 के नंबर्स हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। रिजल्ट के पहले अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो लगभग 3-3.25% की गिरावट ऑलरेडी हम लोग को होते हुए यहाँ पे देखने को मिली है। बट कंपनी फंडामेंटली बहुत ही मजबूत है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न भी अगर आप चाहो तो यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा। ये देखिए, बहुत ही ज़बरदस्त चार्ट पैटर्न है। हाँ, बीच बीच में ये कंसोलिडेट होता है, बट जब तेज़ी आती है तो बहुत ही गजब की तेज़ी ये स्टॉक दिखाता रहता है। सो LTTS की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टॉक है ये एंड कल के दिन के हिसाब से आप लोगों के रडार के ऊपर ये स्टॉक यहाँ पे होना चाहिए। खास करके टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जुड़ा हुआ है, इंजीनियरिंग से रिलेटेड जुड़ा हुआ है एंड L&T group से इसका लिंक है, मतलब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। L&T ने, माइंडट्री ने भी बहुत ही कमाल के नंबर्स यहाँ पे दिखा दिए। सो ज़रूर यहाँ पे LTTS के और यहाँ पे ज़रूर फोकस यहाँ पे रहना चाहिए। L&T Infotech अलग है एंड LTTS ये अलग स्टॉक है, इससे रिलेटेड भी बीच में मैंने डिटेल वीडियो बनाया था। सो यहाँ पे जैसे मैंने कहा, इस कंपनी के बारे में बहुत बार मैंने आप लोगों को चीज़ें यहाँ पे बताई है। खास करके अगर हम लोग बात करें, मैं थोड़ा यहाँ पे रिफ्रेश कर लेता हूँ, कुछ तो पुराना डेटा हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रहा है, चेक कर लेते हैं यहाँ पे। तो ठीक है, शायद से कुछ डेटा का इशू यहाँ पे देखने को मिल रहा है, कोई बात नहीं। लगभग 41% के डिलीवरीज हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रही है। कंपनी की बात करें तो लगभग हम लोग को 3000 को क्रॉस होते हुए देखने को मिला था 9 अप्रैल 21 को। फिलहाल 2830 के आसपास ये स्टॉक चल रहा है। स्टॉक की खासियत अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो आप लोग देख सकते हो लगभग 3200 करोड़ के रिजर्व है। Then कर्जे की बात करें तो ये एक एडवांटेज वाली बात है, कंपनी के ऊपर एक रुपये का भी कर्जा नहीं है, चाहे हम लोग शॉर्ट टर्म की बात करें या फिर लॉन्ग टर्म की बात करें। Then cash की बात कर लेते हैं तो आप लोग खुद यहाँ पे देख सकते हो कंपनी के पास लगभग 191, 200, ठीक है, 200 करोड़ का कैश है। तो बैलेंस शीट भी बहुत ही ज़बरदस्त है। फंडामेंटली ये कंपनी बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग है। सो ज़रूर अगर आप चाहो तो LTTS को अपने रडार के ऊपर यहाँ पे रख सकते हो। एक फटाफट ओवरव्यू देना चाहूँगा, इसके पहले कंपनी के जो नंबर्स थे क्वार्टरली अगर आप लोग यहाँ पे देखोगे तो बहुत ही अच्छे नंबर्स हम लोग को देखने को मिले थे। आप देख सकते हो 11 का EPS, बाद में 15 हो गया, then 17 हो गया, then 18 हो गया। सो कंपनी का प्रॉफिट भी उसी रेंज में ग्रो होते हुए देखने को मिला है। इसीलिए आने वाले नेक्स्ट क्वार्टर के नंबर्स, मतलब Q1 के नंबर जो कि कल ही रिलीज होने वाले वो कैसे रहेंगे, इसके चलते बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट बाजार में देखने को यहाँ पे मिलने वाली है। तो ये कंपनी आप लोगों के रडार के ऊपर ज़रूर सेट होना चाहिए, इवन दो वो आपके पोर्टफोलियो में रहे या ना रहे। सो दोस्तों LTTS के बाद अगर सेकंड कोई कंपनी है जो कि कल के दिन के हिसाब से फोकस में यहाँ पे रहेगी तो ऑब्वियसली वो होने वाली है इन्फोसिस लिमिटेड। इन्फोसिस की ओर ज़रूर यहाँ पे फोकस रखना है। 1500 रुपये का ये स्टॉक है, जिसके पास भी रहेगा ऑब्वियसली लॉन्ग टर्म के लिए आप लोगों ने कंटिन्यू करना है, कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है। सिर्फ इतना ही देखना है कि कुछ एक्सपेक्टेशन यहाँ पे रखे जाते हैं तो क्या वो उसको बीट कर पाएगा कि नहीं। सबसे खास बात इन्फोसिस की और सभी लोगों की निगाहें इसीलिए क्योंकि वैल्यूएशन के हिसाब से ये TCS से अभी अच्छे दाम पे यहाँ पे देखने को मिल रहा है। एंड TCS के नंबर अगर हम लोगों ने यहाँ पे देख लिए तो देखा जाए तो ओके ओके नंबर थे। कंपनी देखा जाए तो वो तो कंटिन्यू ही करना है हम लोग को, कोई चिंता की बात नहीं है, राइट। ओके ओके नंबर थे। एंड यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो इन्फोसिस के नंबर अगर एस्टिमेट्स को बीट कर पाए तो डेफिनेटली यहाँ पे इन्फोसिस में एक गजब की तेज़ी भी यहाँ पे आ सकती है। इन्फोसिस हो TCS हो, दोनों कंपनीज हम लोगों के पास ही है एंड आप लोग डेफिनेटली यहाँ पे कंटिन्यू करना है। जैसे मैंने आप लोगों को कहा था नंबर 1 नंबर 2 के झगड़े में हम लोगों का फायदा उठाना है तो दोनों स्टॉक्स हमारे पास है, तो ऐसा सच कोई चिंता की बात है ही नहीं। सो अभी तक के परफॉर्मेंस के हिसाब से आप लोग देख सकते हैं स्टॉक्स बहुत ही टॉप लेवल पे आके बैठे हुए हैं। सो यहाँ पे अगर नंबर और भी अच्छे आ जाते हैं तो हम लोग कह सकते हैं गजब की और भी तेज़ी यहाँ पे इन्फोसिस में भी आ सकती है। IT sector की बात करें तो बहुत सारे कंपनी अच्छे नंबर दिखा सकते हैं यहाँ पे, तो इस वक्त इन्फोसिस के और सभी लोगों की निगाहें रहने वाली है। 66% के डिलीवरीज यहाँ पे देखने को मिल रही है। इन्फोसिस में यूजुअली 50-60% के डिलीवरीज हो जाते हैं। सो यहाँ पे हाई नंबर की बात करें तो यहाँ पे लगभग 30 जून को कंपनी ने लगभग 1600 के आसपास जाने की कोशिश की थी एंड अभी भी कंपनी 1545 पे ही देखने को मिल रही है, मतलब अपने ऑल टाइम हाई के ही करीब है। सो ये हाई तभी तोड़ सकेगा जब कल अगर कंपनी अच्छे नंबर दिखाती है, वरना थोड़ा सा टाइम यहाँ पे ले सकता है। बाकी फॉर्मेलिटीज़ ऑलरेडी आप लोगों को पता है, रिजर्व्स देख लेना 70,000 करोड़ के रिजर्व्स है। सो आज नहीं तो कल नहीं तो परसों कभी ना कभी यहाँ पे बोनस की न्यूज़ आ ही जाएगी, तो इसलिए बने रहे इस कंपनी में। वो कब आएगा वो कोई नहीं बता सकता अंटिल एंड अनलेस कंपनी का मैनेजमेंट खुद डिसाइड ना करे तब तक। कर्जे की बात करें तो ये भी आप लोगों को पता है, लॉन्ग टर्म बोरिंग हो, शॉर्ट टर्म बोरिंग हो, सारी चीज़ें जीरो है। ऐसे कंपनीज मतलब आप बिंदास यहाँ पे आगे मतलब कंटिन्यू यहाँ पे कर सकते हो एंड रिटर्न भी बहुत ही शानदार देते हैं। 17,000 करोड़ से ज़्यादा का कैश है, मतलब कंपनी चाहे ना तो कल के दिन भी बोल सकती है। ऑब्वियसली ऐसा नहीं होता है, वो पहले अनाउंसमेंट देना पड़ता है, बट इतना कह सकता हूँ कि आज नहीं तो कल फ्यूचर में इससे रिलेटेड बोनस की अनाउंसमेंट यहाँ पे जरूर आएगी। सो ज़रूर इसमें बने रहिए। सो सिर्फ कल फॉर्मेलिटी के हिसाब से देखना है कि कंपनी के नंबर कैसे रहने वाले हैं। एंड अगर मैं बात करूँ इसके अर्लियर क्वार्टरली रिजल्ट कैसे थे, एक ओवरव्यू ले लेते हैं। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, पहले 9 का EPS था, then 11 का हो गया, then 12 का हो गया एंड then again 11 के आसपास हम लोग को देखने को मिला है। सो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, मैं ऑलरेडी आप लोगों को बोल चुका हूँ। कंपनी आप देख सकते हो कहाँ पे टॉप लेवल पे बैठी हुई है। सो बहुत ही शानदार कंपनी है। सो यहाँ पे इन्फोसिस भी कल के दिन के लिए सबसे मेन ज़्यादा रडार के ऊपर यहाँ पे रहने वाली है।
सो दोस्तों ये तो दो कंपनी ऐसे हो गई जो कि अपकमिंग इवेंट के हिसाब से फोकस में यहाँ पे रहने वाली है। सो जब तक रिजल्ट सामने नहीं आता तब तक तो एक कंसोलिडेटेड फेज में यहाँ पे ज़रूर रहेगी। जैसे रिजल्ट आ जाएगा हम लोगों को अच्छा खासा रिस्पॉन्स देखने को मिल जाएगा। Then अगर हम लोग यहाँ पे बात करें नेक्स्ट कंपनी तो दोस्तों वो है टाटा मेटालिक्स। यस, इस कंपनी के नंबर्स यहाँ पे सामने आ चुके हैं। अगर आप लोग नंबर्स को देखोगे तो यहाँ पे आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा कि यहाँ पे टैक्स एडजस्टमेंट के कारण, यस टैक्स का एडजस्टमेंट यहाँ पे अच्छा खासा हम लोग को होते हुए देखने को मिल रहा है। इसके चलते पिछले क्वार्टर के हिसाब से थोड़ा सा कम परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। अगर हम लोग यहाँ पे NPBT को देख ले, बिफोर टैक्स एडजस्टमेंट कंपनी के नंबर बहुत ही शानदार है। सो टाटा मेटालिक्स भी अगर आप लोगों के पास रहेगा, जिसके पास भी रहेगा, आप लोग कंटिन्यू कर सकते हो। ये कंटिन्यू मैं इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि हम लोग बिल्कुल टॉप लेवल पर बैठे हुए हैं एंड ऐसे माहौल में अगर कंपनी के नंबर अच्छे आते हैं तो आप लोग ज़रूर कंटिन्यू कर सकते हैं। देखिए मैं आपको लेके जाना चाहूँगा चार्ट पैटर्न के और बिल्कुल टॉप लेवल पे बैठे हुए हैं। सो कभी प्रॉफिट बुकिंग हो गई थोड़ी बहुत तो आप लोगों को डरना नहीं चाहिए। इतना मैं कह सकता हूँ कि लॉन्ग टर्म के हिसाब से टाटा मेटालिक्स ने भी जो नंबर्स दिखाए वो वाकई में शानदार यहाँ पे दिखाए हुए हैं। सो आप लोगों के पास अगर ये रहेगा इन the case तो कंटिन्यू करना, बस इतना ही मैं आप लोगों को यहाँ पे कह सकता हूँ। सो देख लेंगे कल के दिन टाटा मेटालिक्स कैसा परफॉर्मेंस यहाँ पे दिखाते हैं। आज के दिन रिजल्ट के पहले तो लगभग 1.25% की गिरावट ही हम लोग को देखने को मिली थी। नेक्स्ट बात करें तो अभी अभी मैंने वीडियो भी बनाया था माइंडट्री। यस, माइंडट्री के नंबर जैसे मैंने कहा लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही शानदार यहाँ पे देखने को मिल चुके हैं। कल के दिन देखना है कि माइंडट्री के हिसाब से मतलब बाजार क्या रिएक्शन यहाँ पे देता है। हालांकि हम लोगों को उससे कोई लेना देना नहीं, तेज़ी आ गई तो अच्छी ही बात है, नहीं भी आ गई तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि अगर आपके पास रहेगा तो लॉन्ग टर्म के लिए नंबर्स है वो बहुत ही बढ़िया रोल यहाँ पे प्ले कर रहे हैं। ट्रेडर लोगों के बीच में फाइट चलती रहती है अप्स एंड डाउन्स वाली, तो उसमें आप लोगों ने कोई चिंता करने की जरूरत नहीं। कंपनी के नंबर्स अच्छे तो आप एक as a investor long term के लिए ज़रूर यहाँ पे कंटिन्यू कर सकते हो। सो ये दो कंपनीज का इवेंट ऑलरेडी हो चुका है, माइंडट्री एंड टाटा मेटालिक्स। तो कल यहाँ पे उनके रिस्पॉन्स हम लोग को बाजार में देखने को मिलने वाला है। वहीं पे अगर हम लोगों ने पहले जो दो कंपनीज देख लिया उनसे रिलेटेड रिजल्ट आते हुए देखने को मिलने वाले हैं। तो ये चार कंपनी सबसे ज़्यादा फोकस में यहाँ पे रहने वाली है। तो ज़रूर कहना चाहूँगा इन चार कंपनीज की ओर आप लोग ज़रूर यहाँ पे स्टडी कर सकते हो। अगेन कह रहा हूँ, यहाँ पे कोई मैं इंट्राडे के लिए सजेशन यहाँ पे नहीं दे रहा हूँ। इंट्राडे के ऊपर ज़्यादा पैसा मिलता भी नहीं है, जितना कमाओगे कुछ टाइम के बाद इतना बड़ा लॉस हो जाएगा कि वो सब चला जाता है। इन्वेस्टमेंट की ओर फोकस करोगे तो अच्छा खासा रिटर्न मिलेगा। एंड मैं अगेन कह रहा हूँ, उसके बाद अगर आप लोगों को लगता है कि इन्वेस्टमेंट करने के बाद मार्केट आपको समझ में आ रहा है, then आप धीमे धीमे करके आप चाहो तो ट्रेडिंग सीखने की कोशिश कर सकते हो। पहले जागोगे ट्रेडिंग करोगे तो इतना ईजी नहीं है, पूरा मार्केट आपका पैसा खा लेगा। सो ये चीज़ भी आप लोगों को यहाँ पे पता होना चाहिए। सो ये चार स्टॉक्स रडार के ऊपर रखना। सो आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक एंड SHARE भी कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।